The Ranveer show clips में आपका स्वागत है। यूट्यूब का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी। नेचुरल टेक्निक्स होते हैं अगर आपका पॉइंट फाइव या पॉइंट सेवन फाइव जितना नंबर, because I
ये ना बड़ा इंपॉर्टेंट है इसको क्लियर करना फॉर द ऑडियंसेस। देखिए क्या होता है कि चश्मे का number like we were discussing क्यों आया, आंख का साइज बड़ा हो गया। अब कोई भी ऐसी चीज़ है कि अगर मान लीजिए आपकी हाइट छः फुट हो गई, can you give me any medicine या एनी इंजेक्शन या कोई एक्सरसाइज योगा से मैं छः को पाँच नहीं कर सकता ना। छः को पाँच करने के लिए पैरों को काटना पड़ेगा। सिमिलरली क्या चल रहा है ये, बट कुछ मिसलीडिंग चीज़ें इंटरनेट पे हमें मिल जाती है। सम पीपल से कि भाई आप ये एक्सरसाइज कर लो, इधर देखो उधर देखो तो चश्मे का नंबर हट जाएगा। कुछ लोग कहते हैं यार सुबह उठ के आंखों में हनी डाल लो, रोज़ वाटर डाल लो, घी डाल लो, शहद डाल लो, इससे चश्मे का नंबर हट जाएगा।
हनी डाल दो,
कुछ मार्केट में ड्रॉप्स भी आ रही हैं जिसमें बड़ा बड़ा लिख देते हैं वो कि एक ड्रॉप बनाई और उसमें लिख, उसमें एक ड्रॉप में, I am not taking names, एक ड्रॉप में इन्होंने बनाया जिसमें इन्होंने शहद डाल दिया, रोज़ वाटर डाल दिया, जिंजर का रस डाल दिया, नींबू डाल दिया, अदरक का रस डाल दिया, एंड उसके ऊपर वो लिख देते हैं इसमें 95% प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएगी, चश्मे का नंबर ठीक हो जाएगा, मोतियाबिंद ठीक हो जाएगा, काला मोतिया ठीक हो जाएगा। ऐसी प्रॉब्लम्स जिनका मेडिसिन में कोई इलाज ही नहीं है, रेटिनोपैथी की प्रॉब्लम्स, ऑप्टिक न्यूराइटिस वगैरह, कहते हैं सब ठीक हो जाएगी।
ये 2024 में हो रहा है।
इतना एडवर्टाइजमेंट होता है उन ड्रॉप्स वगैरह का कि पीपल ब्लाइंडली फॉलो इट। तो लोगों ने अपनी रूटीन ही बना ली है कि रात को सोने से पहले एक एक ड्रॉप डाल के सो रहे हैं, एंड लॉन्ग टर्म में इन ड्रॉप्स का नुकसान होना शुरू हो जाता है। कुछ ऐसा स्टडीज में मिला है कि some products could also have steroids in them, and if you keep using those steroids in your eye for long term तो आंखों में कैटरेक्ट या ग्लूकोमा का प्रॉब्लम आ जाता है। सो ये थोड़ा सा मिसलीडिंग हो रहा है। मतलब वी आर नॉट सेइंग कि Ayurvedic and homeopathy is wrong, भाई it's also science, it has been there in a country for quite some time, thousands of years, and I agree कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं जिनका ट्रीटमेंट आयुर्वेदा एंड होम्योपैथी में ही है, एलोपैथिक या मॉडर्न मेडिसिन में नहीं है। बट ये जो मिसलीडिंग दवाइयाँ आ गई है ना, जो बोलते हैं कि भाई मतलब ये जो इस तरह की प्रॉब्लम है जो ठीक हो ही नहीं सकती, उसको भी आप ठीक कर दोगे विद दीज ड्रॉप्स, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम्स होती हैं। मतलब कुछ लोग डालते रहते हैं, फिर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, then they come to a doctor and then they say कि डॉक्टर हम तो वो ड्रॉप डाल रहे थे तब से उसमें लिखा था ठीक हो जाएगा, लेकिन ठीक हुआ नहीं, बीमारी अब बढ़ गई है, तो अब ये come for the solution.
पर इन प्रॉब्लम्स का रूट कॉज है lack of education.
Lack of education and over and misleading marketing and advertisement.
पर मतलब ये एज मेडिसिन एज सप्लीमेंट्स बेचे जा रहे हैं, तो आई वुड अज्यूम कि गवर्नमेंट का एक छापा रहेगा फॉर सेफ products.
नहीं, एज सप्लीमेंट्स आप बेच तो रहे हो, बट उसमें आप ये सब लिख देते हो ना। भाई सपोज किसी की आँख में मोतियाबिंद की प्रॉब्लम है, कैटरेक्ट की प्रॉब्लम है, अब आप उस दवाई में लिख देते हो कि मोतियाबिंद का इलाज बिना ऑपरेशन के हो जाएगा, आप ये दवाई डाल लो। मोतियाबिंद का साइंटिफिक एविडेंस आज तक कोई नहीं है कि बिना ऑपरेशन के वो ठीक हो सकता है, पर आपने उस ड्रॉप में लिख दिया। अब किसी की आँख में प्रॉब्लम हो रही है, उसने कहीं एडवर्टाइजमेंट देखी कि मोतियाबिंद का इलाज बिना ऑपरेशन के हो जाएगा, आप ये ड्रॉप डाल लो, वो ड्रॉप डालनी शुरू कर दी। फिर अर्ली स्टेज में तो ऑपरेशन हो नहीं पाया, कंटिन्यूस ड्रॉप डाले जा रहा है, फिर लेट स्टेज आ गई। जितना स्टेज लेट हो जाएगी उतना डिफिकल्ट हो जाएगा उसको ऑपरेशन करना, उतना डिफिकल्ट हो जाता है बेटर आउटकम्स देना। तो ये एक साइकिल बन जाता है। So basically people need to get aware कि भाई we understand that it's homeopathy and Ayurveda is a science, they have solutions to some problems, but there are some problems जिनका सोल्यूशन नहीं है, and it is better to accept and go towards the modern medicine जहाँ पे इसका सोल्यूशन हो सकता है।
एज अ डॉक्टर सबसे क्रेजी लफड़ा आपने क्या देखा है?
आई फ्लू का एपिडेमिक आया था, सबकी आँखें लाल हो रही थी, आँखों में इन्फेक्शन हो रही थी।
ओके।
तो एक व्हाट्सएप पे वीडियो चल रहा था कि आई फ्लू हो रहा है तो अपनी आँख में चूना डाल लो।
हैं?
और मैं बता रहा हूँ इतने पेशेंट्स मैंने देखे ना, वो चूना डाल डाल के अपनी आँखों को जला के आ रहे थे। एंड then I said कि भाई क्यों आपने ऐसा करा, देन दे सेड कि हमने वो एक वीडियो देखा था। See, this is, this is exactly the problem of social media. You are not able to differentiate what is a genuine content and what is a misleading content.
Biologically speaking जब आप आँख में चूना डालते हो
जल जाएगी ना आँख, सेंसिटिव स्ट्रक्चर है ना आँख की काली पुतली आगे
कॉर्निया को क्या होता है?
जल जाएगा कॉर्निया, अब्रेजन हो जाएँगे, एपिथेलियल डिफेक्ट हो जाएगा, पेन होगी, वाटरिंग होगी, लाली होगी, उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा तो अल्सर बन जाएँगे।
आय हाय हाय, आँखों पे अल्सर।
कॉन्टैक्ट लेंस से आँखों में अल्सर बन जाते हैं। That is why I tell all my patients कि कॉन्टैक्ट लेंस को अवॉइड करो।
तो बेसिकली आप कह रहे हो कि बायोलॉजिकली स्पीकिंग रिवर्सल पॉसिबल नहीं है,
मतलब यू हैव टू अंडरस्टैंड कि कोई आयुर्वेदिक ड्रॉप, कोई होम्योपैथिक ड्रॉप, कोई योगा, कोई एक्सरसाइज, कोई गोली, कोई जड़ी बूटी आँखों से चश्मे का नंबर नहीं हटा सकती। अगर आँख का चश्मे का नंबर हटाना है तो लेज़र वाला ऑपरेशन कराना पड़ेगा या आँख के अंदर आईसीएल डालना पड़ेगा। ये ही तरीका नंबर हटाने का। सम मे क्लेम कि हमने हटा दिया है, इन ड्रॉप से हटा दिया है, but I am yet to see a patient जिसने इन सब ड्रॉप से चश्मे का नंबर हटवा लिया हो।
और बायोलॉजिकली स्पीकिंग कोई scientific proof नहीं है।
It's not possible. See, biologically speaking, the eye has elongated. How can a drop shorten the eye? भाई, उस, हम भी जब चप-, चश्मा हटा रहे हैं तो आई को छोटा थोड़ी कर रहे हैं, आगे का जो स्ट्रक्चर है उसको इस तरह से मोल्ड कर रहे हैं कि फोकसिंग ठीक हो जाए।
हम्म। तो ये जो मिथ है ये आया कहाँ से?
ये मिथ आया एडवर्टीजमेंट से।
कि नंबर कम कर दो।
आपको दवाई बेचनी है, आपने एक दवाई बना दी और उस दवाई के ऊपर आपने 95% आंखों की प्रॉब्लम लिख दी। ये दवाई डालो आप, इस दवाई में प्याज का रस है, अदरक का रस है, नींबू का रस है, रोज वाटर है, हनी है, इस दवाई से आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, ये ये प्रॉब्लम करके सामने लिख दिया। अब लोग देखते हैं, ऐड देखते हैं, अरे इससे ये प्रॉब्लम ठीक होती है, मार्केट में जाते हैं, डालते रहते हैं। जब प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, बढ़ जाती है, तो डॉक्टर के पास आते हैं।
रेटिना का जो टिश्यू है, जो आपके आंखों की फिल्म है, जहां इमेजेस फॉर्म होते हैं, that is the only part of the body which shares tissue with the brain. यानी कि जो टिश्यू, हाँ, वो सिर्फ आपकी ब्रेन में और आपकी आंखों में।
न्यूरल टिश्यू जो है, नहीं ऐसा नहीं है, मतलब इट, जो द नर्व है हमारी उसमें शीट्स आ रही हैं न्यूरल टिश्यू की, तो ऐसा नहीं है। बट आई में हम ये कर सकते हैं कि eye is the only structure जिसमें हम ये जो ब्लड वेसल्स है ना बॉडी की, इसको देख सकते हैं। जैसे हमारी पूरी बॉडी में ब्लड वेसल्स हैं, but if I have to look at the blood vessels then I can look at the retina of the eye, तो वहाँ पे ब्लड वेसल्स दिख जाते हैं। एंड ब्लड वेसल्स को जब आप देखते हैं तो उससे आप कई सारी जो बीमारियां हैं उसको अर्ली स्टेज पे डायग्नोस कर सकते हैं, जैसे डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है। एंड आजकल तो इसमें इतना काम हो रहा है with this artificial intelligence coming in that there will be a time in few years कि मॉल में ऐसी मशीनें लग जाएंगी कि आप जाओ, आपकी आंख की फोटो खींचेंगे और आपको बता देंगे ये ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं आपको, इस इस प्रॉब्लम के आप रिस्क पे हो।
मतलब एक आपका जो मायोपिया का नंबर है वो भी डायग्नोज किया जा सकता है
नहीं, मायोपिया का नंबर डायग्नोस करना तो दो मिनट का काम है, एक क्लिक ऑफ अ बटन में पता लग जाता है। But now artificial intelligence is working in such a way कि हम आपकी रेटिना की फोटो खींच के वी कैन ऑलमोस्ट प्रिडिक्ट कि ये ये प्रॉब्लम्स का रिस्क आपको आगे जाके हो जाएगा।
रेटिना की फोटो लेके।
बिकॉज रेटिना में ब्लड वेसल्स को हम देख पाएंगे ना, पूरी बॉडी में सिर्फ रेटिना में देख सकते हैं। तो जो ब्लड वेसल्स की इमेजिंग करते हैं हम, उससे हमें बहुत सारे क्लूज मिल जाते हैं कि बॉडी में प्रॉब्लम क्या हो रही है।
जब आप आई को डाइसेक्ट करते हो तो रेटिना दिखती कैसी है?
रेटिना पतला सा टिश्यू है, बहुत ही पतला सा ट्रांसपेरेंट टिश्यू।
कल, कलर क्या? ट्रांसपेरेंट।
हम्म,
ओके,
उसके पीछे जो और स्ट्रक्चर्स है उनका कलर आ जाता है, but retina itself is transparent.
and it's made of nervous tissue, मतलब बेसिक नर्व्स है वहाँ जो आपके ब्रेन से लिंक्ड है।
Nervous tissue. हम्म, या
ओके, um, क्या आपने कभी स्कल का फ्रैक्चर देखा जिसकी वजह से आई
हाँ, बहुत सारे जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के पेशेंट्स होते हैं तो उनकी जब ज़्यादा चोट लग जाती है तो ये सब ऑर्बिट वॉर्बिट फ्रैक्चर हो गया, आईज फट गई, फिर उनको विल हैव टू ठीक करना पड़ता है फिर उसको ऑपरेशन से।
पर अंदर घुस के कैसे ठीक करता है आई बॉल को?
रेटिना के ऑपरेशन भी तो रोज़ ही करते हैं।
मतलब आ, किसी का ये स्कल क्रैक हो चुका है और उस क्रैक्ड बोन की वजह से आई बॉल थोड़ा डैमेज हो सकता है। ये यूएफसी फाइटर्स के साथ होता है, यूएफसी फाइट ऑर्बिटल इंजरीज कहते हैं।
हम्म, नहीं मतलब वो भी होता है, प्लस रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स में बहुत मिलता है हमें।
तो सर्जिकली स्पीकिंग कट कहाँ मारते हो आप?
नहीं, देखो, there is, there is a way to do surgery. मतलब जो हम रेटिना की सर्जरीज कर रहे हैं वो बिल्कुल माइक्रो पोर्ट्स बना के कर रहे हैं। सो तीन पोर्ट्स बनाते हैं छोटे छोटे और उससे इंस्ट्रूमेंट जाते हैं, रेटिना की surgery हो जाती है। सिमिलरली कैटरेक्ट की जो surgery हो रही है माइक्रो पोर्ट से हो रही है। सो नाइन्टी परसेंट surgery तो उन पोर्ट से हो सकती है। कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाए कि पोर्ट्स नहीं बना पा रहे हैं, कुछ आंख इस तरह से डैमेज होगी, then maybe we can put cuts. तो यूजली हम ये जो कॉर्निया का लिम्बल एरिया होता है यहाँ पे कट्स मार के वी एंटर द आई।
कॉर्निया का लिम्बल एरिया मतलब
मतलब जो कॉर्निया और वाइट पोर्शन के बीच का एरिया है ना, दैट्स कॉल्ड लिम्बस। तो वहाँ that is the favourite place to enter the eye.
क्या फील होता है जब आप आई के अंदर हो? फंक्शनली एज अ सर्जन आप बस अपना काम कर रहे हो।
कुछ नहीं, it's a very delicate tissue, so you have to keep your hands light and delicately जाना पड़ता है आंख के अंदर।
आप मेरा सवाल समझ गए, like I wasn't able to articulate it, but आप समझ गए कि मैं क्या पूछ।
हाँ, हाँ।
डर लगता?
इनिशियली तो डर लगेगा ही when you're starting, but then when it becomes a routine affair, then you get used to it.
एक गुड सर्जन बनने के लिए आपके हाथों को शांत होना रहता है ना।
Especially in ophthalmology, because it's a micro surgery ना, so you are, आपको एक मिलीमीटर की जगह से काम करना पड़ता है, so you need lot of stability in your hands. So, but that is God gifted. I mean, you can't do something about it. मतलब if you have stable hands, then you could be a better surgeon.
हर किसी की आंख अंदर से सेम ही दिखती है।
Hmm, same है सबकी आंख,
What is the difference?
सबकी आंख सेम है, तो थोड़ा साइज का डिफरेंस हो सकता है, कलर का डिफरेंस हो सकता है, but the structures are still the same.
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।